Hello students, welcome to Step Up Academy. So आज के ये जो video है बहुत इंपॉर्टेंट video होने वाला है, क्योंकि इस video में हम देखेंगे लाइट चैप्टर के बारे में। अब भाई लाइट चैप्टर के बारे में क्या देखने वाले हैं, तो हम इसमें पढ़ेंगे NCERT सॉल्यूशन, जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जितना भी क्वेश्चंस आने वाला होता है ना वो NCERT से, एग्जाम्पल सॉल्यूशन से, सिर्फ इन्हीं से सारे क्वेश्चंस आपको आते हैं, क्योंकि आपको सिर्फ NCERT की बुक को पूरा घोंट लेना है, ठीक है। तो हमने Light Reflection and Refraction, ये जो चैप्टर है इसका one shot video already prepare किया हुआ है। ये जो video है आपको दो पार्ट में मिलेगा, पार्ट वन एंड पार्ट टू। पार्ट वन में हमने पूरा मिरर को समझाया है, उससे इमेज का फॉर्मेशन कैसे होता है, ये सभी सारी चीज़ें आपको समझाई है। एंड दूसरा पार्ट जो है उसमें आप ये समझेंगे कि लेंस क्या होता है और लेंस के इमेज फॉर्मेशन, लेंस फॉर्मूला, ये सारी चीज़ें आप समझेंगे। साथ ही साथ स्पेशल वीडियोज भी हमने बनाए हुए हैं जिसमें आपको लेंस फॉर्मूला पर बेस्ड न्यूमेरिकल्स मिल जाएंगे और Mirror Formula पर बेस्ड न्यूमेरिकल्स मिल जाएंगे। यहाँ पर हम पूरा NCERT सॉल्यूशन करेंगे, क्लियर है? तो देरी नहीं करेंगे, फटाफट से पहले क्वेश्चन पर आ जाएंगे। अब ऑलरेडी आपके स्कूल में इसका सॉल्यूशन दिया होगा, बट हो जा, होता है ना कि हम पहले तो समझ जाते हैं पर बाद में चीज़ों को भूल जाते हैं, तो उसे रिवाइज करने के लिए video किस काम आएगा। तो चलिए पहले क्वेश्चन पर चलते हैं और देखते हैं कि पहला क्वेश्चन आपसे क्या पूछा हुआ है। तो the first question is the define the principal focus of a concave mirror. तो जिन बच्चों को ये याद नहीं आ रहा है कि कॉनकेव मिरर क्या होता है, तो उनको बता दूं कि मान लीजिए कि एक स्फेरिकल ग्लास था जिसको मैंने बीच में से कट कर दिया, ठीक है, तो मुझे इसके दो पार्ट मिल गए, ठीक है। मैंने एक पार्ट में इनर पोर्शन पर पॉलिश कर दिया, एक पार्ट में मैंने इसके, इस वाले पोर्शन पर, आउटर पोर्शन पर पॉलिश कर दिया, ठीक है। तो जब इस तरह से आप पॉलिश कर देंगे तो ये बन जाता है आपका convex mirror and this one is concave mirror. Clear है? अब आपसे क्या पूछा जा रहा है, आपसे ये पूछ रहे हैं कि प्रिंसिपल फोकस क्या होता है कॉनकेव मिरर का। तो बेसिकली प्रिंसिपल फोकस एक वो पॉइंट होता है जिससे कि जितनी भी लाइट रेस जो कि पैरेलल प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होती हैं वो आफ्टर रिफ्लेक्शन उस पर्टिकुलर पॉइंट से मीट पर मीट होती है या उस पर्टिकुलर पॉइंट से होकर के जाती हैं। आई बात समझ में? नहीं आई, कोई बात नहीं। तो जस्ट अब देखो फिर से कहानी को शुरुआत करते हैं। ये है आपका कॉनकेव मिरर, ठीक है। अब मैंने आपको क्या बताया कि आपने इसको एक स्फीयर से कट करके बनाया है, स्फीयर है that means कि उसका सेंटर होगा, तो ये हो गया आपका सेंटर, ठीक है। सेंटर है तो रेडियस होगी, तो रेडियस बना दिया आपने ये, ठीक है। आपने इसको कट किया इस तरह से बना दिया, ओके। अब ये जो पॉइंट रेडियस जहाँ पर जिस पॉइंट पर जाकर के मिलती है वो मिड पॉइंट है इसका, ठीक है। ये आपके मिरर का अपर्चर है, इस अपर्चर के का मिड पॉइंट है ये, ठीक है। सो ये हो गया पी, क्या कहते हैं इसे अपन, पी या पोल, क्या कहा जाता है इसे, पोल कहा जाता है। अब ये है आपका रेडियस, ठीक है। अब एक पॉइंट होता है इसके, इस रेडियस के बिल्कुल मिड पर, ठीक है। अब रेडियस के बिल्कुल मिड पर है तो इसकी वैल्यू क्या होगी? अगर मान लीजिए कि ये आर है तो ये क्या होगा आपका पॉइंट आर बाय टू, ठीक है। ये जो पॉइंट है जो कि बिल्कुल बीच में होता है और ये जो रेडियस है आपकी आर बाय टू है, इस पॉइंट को हम कहते हैं फोकस, ठीक है। और इस पॉइंट से इस पॉइंट तक की जो डिस्टेंस है जो कि है आर बाय टू, उसे हम कहते हैं फोकल लेंथ। क्या कहते हैं? Focal length. अब जब हमने इस लाइन को एक्सटेंड कर दिया, ये जो आपकी एक्सेस थी, ठीक है, रेडियस, इसको आपने एक्सटेंड कर दिया, तो ये क्या कहलाती है? ये कहलाती है प्रिंसिपल एक्सेस। अब लाइट रे आती है तो बहुत सारे तरह से आती हैं, यहाँ से आएंगी, कुछ तिरछी आती हैं मतलब इंक्लाइंड आती हैं, कुछ स्ट्रेट आती हैं, ओके, अलग अलग डायरेक्शन से। अब जो लाइन, जो लाइट रेज आपके प्रिंसिपल एक्सिस से पैरेलल होती है, पैरेलल कैसे होंगी? इसी तरीके से, ठीक है। ये लाइट रेज जब प्रिंसिपल एक्सिस से पैरेलल होती हैं तो क्या होगा? मिरर पर जाएंगी और मिरर पर क्योंकि दूसरा साइड पॉलिश्ड है तो आगे तो जा नहीं पाएंगी, मतलब बाउंस बैक हो जाएगी, रिफ्लेक्ट हो जाएगी। तो आफ्टर रिफ्लेक्शन क्या होता है, ये रूल है, ऐसा होता ही है, ठीक है, कि ये एक पॉइंट से होकर के गुजरती है, ठीक है। आफ्टर रिफ्लेक्शन कहाँ मिलती है? इस पॉइंट पर मिलती है, जिस पॉइंट को आप क्या कहते हो? फोकस। और ये क्या होता है? Half the radius of curvature पर होता है। तो ये रेडियस ऑफ कर्वेचर है, ये जो रेडियस थी वो, और इसके बीच का जो पॉइंट होता है वो होता है फोकस, ठीक है। तो जितनी भी लाइट रेस प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होती है, आफ्टर रिफ्लेक्शन ये प्रिंस जिस पॉइंट से होकर के जाती है उसी को हम क्या कहते हैं? उसी को हम कहते हैं principal focus of a concave mirror. Clear है? अब इसका आंसर हम कुछ इस तरह से दे सकते हैं, the principal focus of a concave mirror is a point on the principal axis at which a light ray, ठीक है, at which the light ray parallel to the principal axis converge after reflection. क्या होती है? कन्वर्ज करती है। कन्वर्ज मतलब क्या होता है? सारी की सारी लाइट रे आकर के एक पॉइंट पर मिल गई, ठीक है, मतलब कन्वर्ज होती है। तो प्रिंसिपल फोकस क्या है? तो principal focus of a concave mirror is that point on the principal axis. किस पर है ये? क्योंकि प्रिंसिपल एक्सिस पर है, इसलिए क्या बोल रहे हो? On the principal axis at which a light ray parallel to the principal axis after reflection converge at that point, ठीक है, या principal axis converges after reflection. Light ray that are parallel, या फिर इसको किस तरह से लिख सकते हो आप, light ray that are parallel to the principal axis of a concave mirror converge at a specific point on its principal axis after reflecting from the mirror. This point is known as the principal focus of the concave mirror and it is denoted by F. ये दोनों ही तरीके से आप इसका आंसर दे सकते हैं। आप समझ चुके हैं वर्ड्स में, आपने कॉन्सेप्ट समझ लिया कि प्रिंसिपल फोकस क्या होता है, इसके आंसर लिखने का तरीका है ये। और देखिए कोई भी आप एग्जाम में आंसर लिखें इसके साथ डायग्राम जरूर बनाया करें, छोटा सा डायग्राम है, बहुत ज़्यादा आपका टाइम कंज्यूम भी नहीं करेगा।
आपको एक कॉन्केव मिरर बना देना है, पैरेलल लाइंस बना देना है, एंड आफ्टर रिफ्लेक्शन ये जिस पॉइंट पर आकर के मिलती है उसे आप ड्रॉ कर दें। ठीक है बच्चों, आगे चलें नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलो, तो आई होप ये आंसर आपको याद हो जाएगा, समझ में आ जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अगेन पहले हम देख लेते हैं कि किसी स्पेसिफिक मिरर की बात की गई है क्या। यहाँ पे मिरर पूछा है, है ना। क्वेश्चन को बहुत ध्यान से समझ लीजिएगा। लेंस पूछा है, मिरर पूछा है, किस टाइप का मिरर पूछा है। अगर कोई मिरर नहीं पूछा तो स्फेरिकल मिरर लिखा होगा। So the radius of curvature of a spherical mirror is 20 centimetre. क्या दिया हुआ आपको? रेडियस ऑफ कर्वेचर, है ना, 20 सेंटीमीटर है। तो what is its focal length, तो इसकी फोकल लेंथ क्या होगी ये आपको बताना है। अब देखिए हम कॉन्केव का ही एग्जाम्पल ले लेते हैं। ये कॉन्केव मिरर है, ठीक है। अब रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होती है? रेडियस, बेसिकली रेडियस, जिस स्फेयर से कट करके ये मिरर बना हुआ है उसका सेंटर है ये, और ये जो लाइन है ये क्या कहलाती है हमें पता है, बचपन से हमने पढ़ा हुआ है छोटे से, है ना। तो ये क्या है? रेडियस है, ठीक है। तो रेडियस ऑफ कर्वेचर हो गई ये। अब हमने अभी आपको बताया कि ये पॉइंट होता है पोल, और इसका जो मिड पॉइंट होता है ये क्या होता है? फोकस होता है, ठीक है। ये मिड पॉइंट की ये और पोल के बीच की ये जो डिस्टेंस है ये क्या कहलाती है आपकी? फोकल लेंथ, ठीक है। एंड फोकल लेंथ किसके बराबर होती है? तो focal length equals to R by two, half the radius of curvature. R क्या है? Radius of curvature. तो the radius of curvature of a spherical mirror. अब किसी भी स्फेरिकल मिरर की बात करें, चाहे आप कॉन्वेक्स मिरर की ही क्यों ना बात करें, ठीक है, तो उसका भी क्या होगा, उसका भी जो रेडियस ऑफ फोकस होगा वो ये होगा, ठीक है। और ये डिस्टेंस क्या हो जाएगी आपकी? आर बाई टू ही होगी, क्योंकि ये टोटल कितनी है, ये टोटल है आर। क्लियर है? तो दोनों ही केसेस का, चाहे किसी भी स्फेरिकल मिरर की बात की जाए, फोकल लेंथ किसके बराबर होती है? आर बाई टू के बराबर होती है। तो आर आपको कितना दिया हुआ है यहाँ पे, आपको रेडियस ऑफ कर्वेचर जो है वो 20 सेंटीमीटर दिया हुआ है। तो आप क्या लिख देंगे यहाँ पर, 20 लिख देंगे, डिवाइडेड बाय 2 कर दीजिए, कितना आ जाएगा ये, 10 centimetre. So focal length is 20 centimetre. ठीक है, ये देखिए बहुत आसान सा सवाल था, आप सभी को समझ में आ गया होगा, है ना, समझ में आया है, वेरी गुड। अगर समझ में आ गया है, आप अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कुछ इस तरह से ले सकते हैं। और डिटेल में अगर लिखना चाहें, एक प्रॉपर आंसर कैसे लिखना है, तो सबसे पहले तो जो गिवन डेटा है वो लिख दिया करिए। The radius of curvature of a spherical mirror is 20 centimeter. So what is the focal length? So we need to find focal length. So the focal length of the mirror we need to identify. So what we will use the formula, the formula used here is F equals to R by 2. Clear? So now from this formula we can calculate the focal length. So focal length will be F equals to 10 centimeter. Hence the focal length of the given mirror is 10 centimeter.
Clear? Now let's move on to our next question. So the next question is, name a mirror that can give an erect and enlarged image of an object. Okay, so the question is, we need to find out the mirror, है ना। हमें यहाँ पर क्या दिया हुआ है, हमें यहाँ पर ये बताया हुआ है कि मिरर कौन सा है जो इरेक्ट एंड एनलार्ज्ड इमेज बनाता है ऑब्जेक्ट की। क्लियर है? सो, हमने आपको ना एक ट्रिक बताई हुई है। आप जो ट्रिक है बेसिकली वो पूरी अच्छे तरीके से, आई होप आपने मेरा video देखा हो, प्लीज़ अगर नहीं देखा हो तो एक बार वो ट्रिक ज़रूर देख लीजिएगा, कॉन्केव मिरर में इमेज फॉर्मेशन की और कॉन्वेक्स मिरर में। ठीक है, तो जब मैंने आपको बताया था कि केव, केव कैसी होती है, गहरी होती है, छोटा सा याद करने का तरीका है, क्योंकि केव कैसी होती है, गहरी होती है, उसमें बहुत सारा सामान आप डालते जाओ डालते जाओ। तो कॉन्केव मिरर के ना बहुत सारे केसेस होते हैं। इसमें आपको रियल इमेज भी मिलती है, आपको इन्वर्टेड इमेज भी मिलती है, आपको इरेक्ट इमेज भी मिलती है और एनलार्ज्ड इमेज भी मिलती है। ठीक है, तो आपको उसी मिरर का नाम बताया था, बताना था that can give an erect and enlarge image of an object. तो कौन सा मिरर होता है, तो वो मिरर है आपका कौन सा मिरर, कॉन्केव मिरर। क्योंकि कॉन्केव मिरर क्या होता है, आपको कैसी इमेज देता है, इरेक्ट एंड एनलार्ज। अब किस पोजीशन पर देता है, तो भाई ये इस पोजीशन पर देता है कि जब आपका ऑब्जेक्ट जो है वो पोल और फोकस के बिल्कुल बीच में हो। ठीक है, कहाँ पर हो, जब फोकस और पोल के बीच में अगर मुझे ऑब्जेक्ट रखा हुआ मिला है तो वो मुझे इरेक्ट एंड एनलार्ज्ड इमेज देगा। लेकिन ये इमेज कैसी होगी, रियल होगी या वर्चुअल होगी, तो ये हमें वर्चुअल इमेज देता है। तो कॉन्केव मिरर के केस में बस आप बच्चों एक चीज याद रखिए कि आपको हमेशा ना रियल इन्वर्टेड इमेज ही मिलेगी। कैसी इमेज मिलेगी, रियल इन्वर्टेड इमेज मिलेगी। साइज डिपेंड करता है, ठीक है, किस पोजीशन पर है। ओके, बाकी सारी चीजों में कैसी इमेज देगा ये आपको, रियल और इन्वर्टेड इमेज। लेकिन बस एक केस ऐसा होता है जब आपका ऑब्जेक्ट फोकस और पोल के बीच में कहीं पर हो तो ये आपको एनलार्ज्ड इमेज और कैसी देगा, इरेक्ट इमेज देगा। लेकिन वो इमेज कैसी होगी, वर्चुअल होती है। ठीक है, रियल इमेज नहीं होती। और रियल और वर्चुअल को कैसे समझते हैं, अगर स्क्रीन पे ऑब्टेन कर पा रहे हो इमेज को तो वो रियल इमेज है, नहीं कर पा रहे हो तो वो वर्चुअल इमेज है। क्लियर है? आप आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। So why do we prefer a convex mirror as a rear view mirror in a vehicle? So first we need to identify what is, first we need to know about the rear view mirror. Okay, so you all know that आप सभी कार में बैठते हैं, आप सबको पता है कि पीछे का बैकग्राउंड देखने के लिए, पूरी बड़ी सी स्क्रीन देखने के लिए कि इस सड़क पे, इस पर्टिकुलर रोड पर कितनी गाड़ियां आ रही हैं, कितनी कार या ट्रक्स आ रहे हैं, ठीक है, किस डायरेक्शन में आ रहे हैं, कौन कितनी स्पीड में है, ये सारी चीज़ें जो है वो आपको इस सामने लगे हुए आपके रियर व्यू मिरर से मिल जाती है। अब सोचिए इतना बड़ा सा सीन एक छोटे से मिरर में दिख जाता है, तो ये कौन काम कर सकता है ऐसा? तो ये काम करता है कॉन्वेक्स मिरर, क्योंकि ये आपको कैसी इमेज देता है, ये आपको हमेशा इरेक्ट इमेज देगा। सबसे पहले तो कैसी इमेज देगा, इरेक्ट इमेज। इरेक्ट मतलब सीधी इमेज देगा। देन हमें यहाँ पर इमेज का साइज पॉइंट साइज या डिमिनिश्ड मिलता है, मतलब कि छोटी मिलता है। मतलब जब इतना बड़ा चीज़ है तो उसका पॉइंट साइज तो इतना ही होगा ना, ठीक है, इतना बड़ा इमेज है तो उसका पॉइंट साइज इतना है, तो इतने बड़े सीन को ये आपको छोटे से रियर व्यू मिरर में दिखाई देना शुरू कर, करवा देता है। तो कॉन्वेक्स मिरर वो मिरर है जो कि किस लिए यूज किया जाता है, क्योंकि ये हमें ऑब्जेक्ट किसी भी डिस्टेंस पर हो उसकी इमेज आपको कैसी देगा, उसकी इमेज आपको ये पॉइंट साइज या डिमिनिश देता है जो हमेशा इरेक्ट देता है। और जब आप व्हीकल ड्राइव कर रहे हो तो सीधी इमेज आपको जब तक दिखेगी तभी ही, तब ही, तभी हम सही तरीके से हमारी कार को या व्हीकल को ड्राइव कर पाएंगे, चाहे वो हमारी स्कूटी हो, चाहे हमारी कार हो या कोई सा भी व्हीकल हो। क्लियर है? So convex mirrors always forms a virtual erect and diminished image of the object placed in front of it. तो जैसा हमने आपको बताया कि कॉन्वेक्स मिरर हमेशा कैसा कर इमेज क्रिएट करता है, erect and diminished and virtual. ठीक है, अब देखिए इरेक्ट और डिमिनिश करता है, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स हैं व्हीकल के लिए, क्योंकि दूर की इमेज है, ठीक है, वहाँ बहुत सारा बड़ा सा एरिया है, उसको छोटे में करके आपको दिखाएगा और सीधी इमेज दिखाएगा। Okay, so we, we prefer a convex mirror as a rear view mirror in vehicle because it gives a wider field of view which allow the driver to see most of the traffic behind him. उसके पीछे कितना ट्रैफिक है सारा कुछ देखने के लिए हम किसको प्रेफर करते हैं, कॉन्वेक्स मिरर को। चलिए अब देखिए एक और क्वेश्चन है, आसान सा सवाल है कि find the focal length of a convex mirror whose radius of curvature is 32 centimetre. ठीक है, अब यहाँ पर आपको क्या बताना है बच्चे, आपको ये बताना है कि फोकल लेंथ क्या होगी कॉन्वेक्स मिरर की अगर उसका रेडियस ऑफ कर्वेचर 32 सेंटीमीटर है। तो अभी हमने क्वेश्चन सॉल्व किया था और हमने ये जाना था कि फोकल लेंथ कितनी होती है, आर बाय टू। क्लियर है? सो इस फॉर्मूले से हम निकाल लेंगे कि हमारा फोकल 32 है, रेडियस ऑफ कर्वेचर, तो फोकल लेंथ क्या हो जाएगी 32 बाय 2, दैट मीन्स 16 सेंटीमीटर। क्लियर है? अब ये इजी इजी क्वेश्चंस है। चलिए अब आगे चलेंगे। ठीक है, a concave mirror, concave mirror produces 3 times magnified real image of an object placed at 10 centimeter in front of it. Where is the image located? अब एक कॉन्केव मिरर है जो कि कैसी इमेज क्रिएट कर रहा है, वो आपको 3 टाइम्स मैग्नीफाइड, ठीक है, इमेज क्रिएट कर रहा है। मैग्नीफिकेशन कितना है इसका, 3 टाइम्स। ठीक है, अब देखिए मैग्नीफिकेशन का एक फॉर्मूला आपको याद रख दिला दूं, object image, uh, image divided by object size, image size divided by object size. तो अगर मैग्नीफिकेशन 1 आता है मतलब कि इमेज कैसी बन रही है आपकी, सेम है जितनी ऑब्जेक्ट की साइज है उतने ही साइज का इमेज क्रिएट हो रही है। ठीक है, अगर कम वैल्यू आती है दैट मीन्स कि क्या ऑब्जेक्ट के साइज से छोटी इमेज बन रही है, ठीक है। और अगर आपकी जो वैल्यू है वो ज़्यादा आती है, मैग्निफिकेशन ज़्यादा आता है, तो इसका मतलब इमेज का वैल्यू, इमेज की जो साइज़ है वो ऑब्जेक्ट के साइज से ज़्यादा है। अब वो कितने गुना भी ज़्यादा हो सकता है। तो यहाँ पे क्योंकि किसकी बात की जा रही है, हम किस किस मिरर की बात कर रहे हैं, कॉनकेव मिरर की। तो कॉनकेव मिरर कैसे इमेज प्रोवाइड कर रहा है आपको, थ्री टाइम्स मैग्नीफाइड। अब ऑब्वियस सी बात है मैग्नीफाइड इमेज प्रोवाइड कर रहा है तो ये ज़रूर थोड़ा सा मिरर के पास में ही होगा। अब यहाँ पे देखिए real image of an object placed at ten centimetre in front of it. अब यहाँ पे ना ऑब्जेक्ट कितनी दूरी पर रखा हुआ है, टेन सेंटीमीटर की दूरी पर रखा हुआ है। अब आपको इमेज बतानी है। अब देखिए हमने ना Mirror Formula पढ़ा हुआ था, ठीक है। तो मिरर फॉर्मूले का, का कॉन्सेप्ट जो है वो हम आपको पहले ही बता चुके हैं। अब अगर आपको ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस दी हुई है, कैसे से पता चला मैम कि ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस दी हुई है, यहाँ पे लिखा हुआ है object placed at ten centimetre in front of it. एक मिरर है जिसके सामने दस सेंटीमीटर दूर एक चीज मैंने रख दी है, कुछ भी कैंडल रख दी या फिर हम बॉटल रख दिया मान लीजिए, ठीक है। तो वहां पर कैसी इमेज क्रिएट हो रही है, एनलार्ज्ड इमेज। तो जो ऑब्जेक्ट है दस सेंटीमीटर की दूरी पर, उसको आप क्या ले, तो u इक्वल्स टू क्या हो जाएगा यहाँ पर टेन सेंटीमीटर। टेन सेंटीमीटर क्यों, क्योंकि हमें यहाँ पर ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस कितनी दी हुई है, ten centimetre. So where is the image located से हमें ये समझ में आ रहा है कि हमें v that means image कहाँ फॉर्म हो रही है ये बताना है। ओके, अब आपको देखो एक चीज और दी हुई है कि यहाँ पे जो कॉन्केव मिरर है वो क्या कर रहा है, ये three times magnified real image produce कर रहा है, ठीक है। मैग्नीफाइड इमेज प्रोड्यूस कर रहा है, कितनी प्रोड्यूस कर रहा है, थ्री टाइम्स। और दूसरी चीज कि कैसी इमेज बना रहा है, रियल इमेज। तो मैग्निफिकेशन अगर मान लीजिए कि आपको पॉजिटिव वैल्यू है तो that means कि आपकी जो इमेज बन रही है वो वर्चुअल इमेज बन रही है, लेकिन अगर रियल इमेज हो रही है तो मैग्निफिकेशन कैसा लेंगे आप, नेगेटिव लेंगे। ये बात आप याद रखिए, ठीक है। सो, यहाँ पर आपको मैग्निफिकेशन दिया हुआ है थ्री, जो कि है माइनस एम। माइनस एम क्यों है, क्योंकि मैग्निफिकेशन आपको इमेज कैसी मिल रही है, रियल मैग्नीफाइड मिल रही है, लेकिन रियल इमेज मिल रही है, और रियल के लिए हम नेगेटिव साइन लेते हैं। क्यों नेगेटिव साइन लेते हैं, अब देखिए भाई, कार्टेशियन साइन कन्वेंशन के अकॉर्डिंग अगर कोई इमेज, ठीक है, इसको थोड़ा सा हम ऑलरेडी हमारे वीडियो लेक्चर्स में समझ चुके हैं, लेकिन जिन बच्चों ने नहीं देखा और ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं उनको मैं एक चीज समझाना चाहती हूँ, कार्टेशियन साइन कन्वेंशन। अब आप एक्स वाई ग्राफ तो आप ड्रॉ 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 करते ही होंगे, ठीक है। इसमें ये वाली एक्सिस आपकी ने, नेगेटिव होती है, ये वाली एक्सिस पॉजिटिव होती है, सिमिलरली ये एक्सिस पॉजिटिव और ये एक्सिस नेगेटिव होती है, मतलब यहाँ पर पॉजिटिव वैल्यूज होती हैं, यहाँ पर नेगेटिव वैल्यूज होती हैं। अब मान लीजिए कि ये आपका कॉनकेव मिरर है, ठीक है। अभी कॉनकेव मिरर के केस में अपन देख लेते हैं, इमेज ऑब्जेक्ट कहाँ होता है? हमेशा लेफ्ट साइड पर होता है। इमेज कहाँ बनती है? राइट साइड पर भी बन सकती है और लेफ्ट साइड पर भी बन सकती है, ठीक है। तो जब भी ऑब्जेक्ट का ये जो डिस्टेंस है, ठीक है, क्योंकि ऑब्जेक्ट लेफ्ट साइड पर है तो ये जो ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस है ये क्या लोगे आप? नेगेटिव लोगे, क्योंकि ये कौन से वाले एक्सेस पर आ रही है? ये आपकी नेगेटिव एक्सेस पर आ रही है, ठीक है। इसी तरह से अगर आपका ऑब्जेक्ट जो है, ठीक है, ऑब्जेक्ट की इमेज जो है अगर वो लेफ्ट साइड पर है तो उसकी इमेज को आप, उसके डिस्टेंस को क्या लोगे आप? नेगेटिव लोगे। लेकिन भाई आप ये जो पीए जी हैं ये बहुत परेशान रहते हैं, इनका नाम पीए है, परेशान आत्मा है, ये बहुत ज़्यादा क्वेश्चन करते हैं, ये बहुत कंफ्यूज है, डरो नहीं, समझो चीज़ों को, ठीक है। अब अगर देखो कि अगर आपका जो ऑब्जेक्ट का इमेज है वो राइट साइड पे बन रहा है, यहाँ पर कहीं पर क्रिएट हो रहा है, ठीक है, तो हम इसकी डिस्टेंस को क्या लेंगे? हम इसकी डिस्टेंस को पॉजिटिव लेंगे। क्लियर है? तो ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस क्या हो जाएगी? पॉजिटिव हो जाएगी। अब एक चीज मैंने यहाँ पर कोई गड़बड़ ड्रॉ करी है, लेकिन आप यहाँ होते तो आप बताते। देखिए यहाँ पे अगर लेफ्ट साइड पर इमेज आपकी बन रही है तो that means कि वो कैसी होगी? वो इमेज होती है आपकी इन्वर्टेड इमेज, मतलब कुछ उल्टी इमेज यहाँ पर क्रिएट होगी और इसका डिस्टेंस फिर आप लेंगे तो वो नेगेटिव होगा क्योंकि वो लेफ्ट साइड पर है, ठीक है। अब ये तो हमने डिस्टेंस की बात कर ली, अब हम बात करेंगे हाइट की। अगर आपका ऑब्जेक्ट जो है वो इस तरह से सीधा खड़ा हुआ है, ठीक है, सीधा ही रहेगा ऑब्जेक्ट तो कभी उल्टा खड़ा नहीं रहेगा, ठीक है, तो आप उसको क्या लोगे? पॉजिटिव लोगे, क्योंकि एरो किस डायरेक्शन में? ऊपर के डायरेक्शन में है। ऊपर क्या है आपका? पॉजिटिव साइन है, इसलिए आपको इसको पॉजिटिव ले लो, ठीक है। अगर आपका ऑब्जेक्ट या इमेज जो है वो कुछ इस तरह से बनती है, नीचे की तरफ बन रही है, तो ये इसकी जो हाइट है ये h होगी, ये होगी h डैश, तो h डैश, h को आप पॉजिटिव लेंगे अगर वो इस तरह से है, h डैश अगर ऐसा है नीचे की तरफ है तो नीचे क्या डायरेक्शन है, ये नेगेटिव साइन शो करता है, तो इसको आप क्या लेंगे, आप नेगेटिव लेंगे। वहीं अगर ऑब्जेक्ट का इमेज का जो हाइट है वो इस तरह से है तो आप उसको पॉजिटिव लेंगे। क्लियर हो गया, ठीक है। तो ये साइन कन्वेंशन थोड़ा सा आपको याद रखना है, ठीक है। अब अगर हम बात करें किसकी, रुक जाइए, अगर हम बात करें आप इस केस की, तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हमने पहले तो सिंपल वैल्यूज लिख ली, अब हम इसकी साइन कन्वेंशन यूज देखेंगे कैस, किसका कैसा होना चाहिए। तो you ten centimetre है, लेकिन एक्चुअल में यू कितना होना चाहिए, एक्चुअल में जो यू है वो होगा माइनस टेन, टेन सेंटीमीटर, क्योंकि ऑब्जेक्ट कहाँ होगा, ऑब्वियस सी बात है कि कॉन्केव मिरर का केस है तो भी ऑब्जेक्ट आपका किस साइड है, लेफ्ट साइड पर ही होगा, और इस डिस्टेंस को आपको क्या लेना पड़ेगा, माइनस यू लेना पड़ेगा, इसलिए हमने माइनस टेन सेंटीमीटर लिया हुआ है। अब देखिए कि यहाँ पे आपको इमेज लोकेशन बताना था, अब हमें पता होना चाहिए मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला। अब मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला क्या होता है, m equals to माइनस वी बाय यू होता है, ठीक है। एम इक्वल्स टू होता है एच डैश अपॉन एच, ठीक है, ऑब्जेक्ट की हाइट अपॉन दिस। अब यहाँ पर आपको किस टर्म्स में वैल्यू दी हुई है, यहाँ पे हमें किस टर्म में वैल्यू दी हुई है, यहाँ पे हमें डिस्टेंस के टर्म्स में वैल्यू दी हुई है, तो हम इस फॉर्मूले का यूज ना करके कि इस, इस फॉर्मूले का यूज करेंगे। अब चलिए इस फॉर्मूले में वैल्यू पुट कर देते हैं, तो ये हो जाएगा minus m equals to minus v upon minus u, ठीक है। माइनस एम क्यों ले रहे हैं, क्योंकि ये रियल इमेज क्रिएट कर रहा है। अब यहाँ से हमने एम की जगह पर क्या लिख देना है, माइनस थ्री। वी की हमें वैल्यू निकालनी है, यू की वैल्यू हमें कितनी दी हुई है, माइनस टेन सेंटीमीटर, ठीक है। यहाँ पे हो जाएगा ये थर्टी, ठीक है, ये हो जाएगा थर्टी इक्वल्स टू वी, ठीक है, माइनस साइन आएगा। तो दैट मीन्स कि हमारी इमेज कहाँ बन रही है, तो हमारी इमेज जो है वो किस साइड बनेगी, हमारी इमेज जो है वो in front of concave mirror बनेगी, ठीक है, कॉन्केव मिरर के लेफ्ट साइड पे बनेगी, क्योंकि वी की वैल्यू क्या आ रही है, नेगेटिव वैल्यू आ रही है, ठीक है। तो इस तरह से हम क्वेश्चन को लिख भी सकते हैं कि distance of the object from the concave mirror is minus ten centimetre, magnification is three, m is negative for real image, so that we हमने यहाँ माइनस लिया हुआ था, ठीक है, इसको सॉल्व कर लिया, माइनस माइनस प्लस हो गया था, हमने डायरेक्ट वैल्यू रख के सॉल्व किया था, यहाँ पर फॉर्मूले के फॉर्म में है। So v equals to minus thirty centimetre, तो माइनस थर्टी क्या बता रहा है कि माइनस साइन आ रहा है, दैट मीन्स कि कॉन्केव मिरर के सामने होगा at a distance of thirty centimetre from its pole, ठीक है। अगर ये कॉन्केव मिरर है, ठीक है, तो इसके पोल से थर्टी सेंटीमीटर, मान लीजिए थर्टी सेंटीमीटर है, तो थर्टी सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर ये जो इमेज है ये क्रिएट हो रही होगी। ओके, तो यहाँ से चलिए क्वेश्चन तो बहुत आसान था, हमने सॉल्व कर लिया। आप याद रखिए क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले आपको मिरर फॉर्मूला, मिरर की बात करें तो, तो मिरर फॉर्मूला पता होना चाहिए, मैग्निफिकेशन फॉर्मूला पता होना चाहिए, कार्टेशियन साइन कन्वेंशन आपको अच्छी तरीके से पता होना चाहिए। लेंस फॉर्मूला में भी कार्टेशियन साइन कन्वेंशन एक, एक समान ही होता है, ठीक है, और मिरर फॉर्म, मिरर के केस में भी। तो ये सारी चीज़ें अगर आपको पता है तो आप इजीली ये जो सॉल्व न्यूमेरिकल्स हैं आपके लाइट चैप्टर के वो सॉल्व कर सकते हैं। अब चलिए आगे चलेंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। So a ray of light traveling in the air enters obliquely in water. Does the light ray bend towards the normal or away from the normal and why? चलिए अब देखिए कि आपसे क्वेश्चन ये पूछा हुआ है कि एक लाइट रे जो है वो एयर से पानी के अंदर जा रही है, है ना, मतलब एटमॉस्फेयर में है, यहाँ से आई और पानी में चली गई। तो अब आपको ये बताना है कि क्या होगा उस एयर के साथ। अब ऑब्वियस सी बात है कि जब भी रे ऑफ लाइट किसी एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो वो अपने पाथ से डिफ्लेक्ट हो जाती है। तो किस तरह से डिफ्लेक्ट होती है, तो हम क्या करते हैं कि मान लीजिए कि ये एक मीडियम है, ठीक है, यहाँ से लाइट रे इस तरह से आ रही थी, ठीक है, तो हम इस मीडियम का ये जो पॉइंट है जहाँ से वो इसमें एंटर कर रही थे वहाँ पर ये ड्रॉ करते हैं नॉर्मल। ठीक है, अब जब नॉर्मल ड्रॉ आप इस पे करते हैं तो आपको एक बात ध्यान रखनी है कि जो लाइट रे का डिफ्लेक्शन है वो किस तरफ होगा। अगर रेयर से डेंसर मीडियम में जाएगी तो towards, towards what, towards normal. ठीक है, और अगर डेंसर से रेयर की तरफ जा रही है तो अवे फ्रॉम, क्या होगा, away from normal. Okay, PA आपको समझ में आया बच्चे? हम्म, ठीक है, तो अवे फ्रॉम नॉर्मल हो जाएगी। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पर देखिए कि आपका जो लाइट रे है वो एयर से वाटर में जा रही है, दैट मीन्स कि रेयर मीडियम से डेंसर मीडियम की तरफ जा रही है, इसलिए वो कहाँ डिफ-, आ, का, किस साइड डेविएट होगी, सो द, कहाँ बेंड होगी, so the, the light ray bend towards the normal. ठीक है, तो नॉर्मल की तरफ ये बेंड हो जाएगी। Air is a rare medium and water is a denser medium. When a ray of light goes from the rare medium to denser medium it bends towards the normal, so the light ray will bend towards the normal in the given case. तो क्यों होती है, क्योंकि भाई जब डेंसर मीडियम की बात करते हैं तो डेंसर मीडियम में लाइट रे जो है वो नॉर्मल की तरफ होती है और रेयर मीडियम में नॉर्मल से, अ, अवे, नॉर्मल से दूर हो जाती है। Now the next question. So the next question is light enters from air to glass. अब देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, एयर से ग्लास में जा रही है। Okay, so having refractive index 1.50। अब यहाँ पर आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या दिया हुआ है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की कहानी आ जाएगी। ठीक है, सो 1.50 दिया हुआ है। What is the speed of the light in the glass and the speed of the light in vacuum is 3 into ten to the power eight metre per second square पर मीटर पर सेकंड। अब देखिए कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है, तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का फॉर्मूला क्या है, speed of the light in the air divided by speed of the light in the medium. ठीक है, ये आपका होता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। ये एक और इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है जो कि जब आप लाइट देखो, आप ना जितने भी मैं फॉर्मूलेज बताती जा रही हूँ उनको बस नोट डाउन करते जाइए, क्वेश्चंस आप बाद में सॉल्व कर लीजिएगा, लेकिन सारे फॉर्मूलेज बड़े अच्छे से नोट डाउन कर लीजिए। उससे रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट है वो भी आप साथ में कॉपी पे नोट डाउन करते जाइएगा। ठीक है, जैसे मैंने अभी आपको बताया था मैग्निफिकेशन का केस कि मैग्निफिकेशन की वैल्यू 1 है, दैट मीन्स कि ऑब्जेक्ट का साइज और इमेज का साइज बराबर है। मैग्निफिकेशन की वैल्यू अगर 1 से ज्यादा आ रही है दैट मीन्स कि आपकी जो इमेज है वो एनलार्ज्ड बन रही है, और अगर मैग्निफिकेशन की वैल्यू कम आ रही है दैट मीन्स कि ऑब्जेक्ट के साइज से इमेज की साइज छोटी हो रही है। क्लियर है? अब यहाँ पे आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हम बताते हैं। हाँ, और एक चीज और, हाँ, मैग्निफिकेशन अगर नेगे-, आ, नेगेटिव आ रहा है ना, अगर आप सॉल्व करते हैं और मैग्निफिकेशन निकालते हैं तो नेगेटिव का मतलब है रियल इमेज बन रही है, पॉजिटिव का मतलब होता है वर्चुअल इमेज बन रही है। ठीक है, ये सारे पॉइंट नोट डाउन कर लेना। अब बारी आती है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है? रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का होता है speed of the light in air divided by the speed of the light in the medium. किसी दूसरे मीडियम की में लाइट की स्पीड और एयर की, एयर में स्प-, आ, Speed of light. चलिए, सो इसको हम किस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं? N equals to c by v, where c is the velocity of the light and v is the velocity of the light in the glass. So here हमें क्या दिया हुआ है? हमें यहाँ पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिया हुआ है जिसकी वैल्यू है 1.5 and what is the speed of the light in the air? So the speed of the light in the air is 3 into 10 to the power 8. So हमने यहाँ 3 into 8, uh, 3 into 10 to the power 8 लिख दिया। और हमें अब क्या दूसरे मीडियम में निकालना था, किस में निकालना था? ग्लास में निकालना था, हमने उसको वैसे ही छोड़ दिया। तो वैल्यू कितनी आ जाएगी? तो यहाँ से देखिए वैल्यू हमारी आ जाएगी two into ten to the power eight. हमने क्या किया, यहाँ पर 1.5 को लेके आए, ये डिवाइड किया तो आपको v की वैल्यू कितनी आ जाएगी? Two into eight ten to the power eight metre per second. Metre per second आपकी यूनिट है स्पीड की। क्लियर है? चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं फटाफट। So find out from this table, अब इस एक आपको टेबल दिया हुआ है, okay. So find out from this table the medium having the highest optical density, also find the medium with the lowest optical density. ठीक, अब आपको यहाँ पर क्या बताना है कि किसकी हाईएस्ट ऑप्टिकल डेंसिटी है और किसकी लोएस्ट ऑप्टिकल डेंसिटी है। पर सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि what, what do you mean by optical density, कि ऑप्टिकल डेंसिटी एक्चुअल में क्या होती है। अब थोड़ा सा कंसिडर कीजिए कि आप एक रूम में जाना चाहते हैं, बट उस रूम में बहुत सारे लोग हैं, मतलब इतने सारे लोग हैं कि पास-पास सब बैठे हुए और हमें एक गेट से दूसरे गेट तक पहुंचना है। तो बहुत सारे लोग होंगे, बहुत ज़्यादा रूम भरा हुआ होगा, तो क्या होगा, आपको जाने में थोड़ी सी दिक्कत होगी, है ना, क्योंकि बहुत भीड़ है। वहीं एक खाली कमरा है और जिसमें कुछ लोग हैं, तो आप आसानी से फटाक से निकल जाएंगे। ठीक है, तो मतलब क्या हुआ यहाँ पे, यहाँ पे आप हैं लाइट रे और जहाँ पे ये जो लोग भरे हुए हैं वो ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं कि कितना डेंस कोई सिस्टम है। ठीक है, तो इसी तरीके से जब लाइट रे किसी एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो अकॉर्डिंग टू डेंसिटी, कि उसकी डेंसिटी क्या है, कितना डेंस वो मीडियम है, तो वो उस लाइट रे को उस मीडियम से पास होने में, उस ट्रांसपेरेंट मीडियम से पास होने, पास होने में कितना वक्त लगता है। अब देखिए, अगर रेयर मीडियम से लाइट डेंसर मीडियम में जाएगी तो क्या होता है, वो या तो नॉर्मल की तरफ, अ, शिफ्ट होती है या नॉर्मल से दूर जाती है। जब डेंसर में आएगा तो क्या होगा, नॉर्मल की तरफ शिफ्ट होती है। ठीक है, तो कितना शिफ्ट होगी, कितने एक्सटेंट के साथ वो शिफ्ट होगी, वो डिपेंड करता है किस पर, डेंसिटी पर, कि किस, क्या, किस टाइप का मीडियम है। जैसे एयर में इजीली वो फ्लो कर पाती है, एयर में उसका जो ट्रैवलिंग पाथ होता है वो बहुत आसान रहता है, सिंपल सा उसको एक पाथ से दूसरे पाथ में जाना होगा, मतलब वहाँ पे सबसे ज़्यादा स्पीड होती है लाइट की। लेकिन वहीं अगर हम बात करें ग्लास की तो वहाँ पर स्पीड ऑफ लाइट कैसी हो जाएगी, स्लो हो जाएगी। तो यहाँ पे आपसे ये क्वेश्चन किया हुआ है कि अलग-अलग तरीके के यहाँ पे, अ, मटेरियल आपको दिए हुए हैं, मटेरियल मीडियम दिए हुए हैं, और आपको ये बताना है कि जब लाइट रे आती है तो इनमें से किस मीडियम से होते हुए जाएगी तो उसकी ऑप्टिकल डेंसिटी सबसे ज़्यादा होगी और किस मीडियम से होकर के जाएगी तो उसकी ऑप्टिकल डेंसिटी सबसे कम होगी। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले तो हम देख लेते हैं मटेरियल हमारे पास इतने सारे हैं। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे आपको मटेरियल दिया हुआ है और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिया होगा। ठीक है, जिसका जितना ज़्यादा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा उतना ज़्यादा वो कितना क्या होगा, डेंस होगा। ठीक है ना, तो यहाँ पे एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स देखिए सबसे कम है, इसका मतलब कि सबसे ज़्यादा स्पीड ऑफ लाइट किसमें होगी, एयर में होगी। फिर आइस का दिया हुआ है, वाटर का दिया हुआ है, अल्कोहल दिया है, कैरोसिन दिया हुआ है, फ्यूज्ड कॉर्ड्स दिया हुआ है, ठीक है, टर्पटाइन ऑयल दिया हुआ है जिसे अपन तारपीन भी समझ सकते हैं, ठीक है, बेंजीन है, क्राउन ग्लास है। ओके, अब इतनी सारी चीज़ें आपको दी हुई है। अब इसमें देखिए सबसे ज़्यादा आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किसका दिख रहा है, डायमंड का। डायमंड का कितना है, 2.42, और सबसे कम किसका है, एयर का। तो अब आपसे पूछा जाए कि सबसे ज़्यादा हाईएस्ट ऑप्टिकल डेंसिटी किसकी होगी, मतलब जो आपका लाइट रे है जब इस मीडियम में अंदर जाएगी तो सबसे ज़्यादा किसमें ये स्लो हो जाएगी पहली बात तो, और कितने एक्सटेंट के साथ ये नॉर्मल की तरफ क्या होगी, बैंड होगी। ओके, तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो है डायमंड का। दैट मीन्स कि सबसे ज़्यादा ऑप्टिकल डेंसिटी किसकी होगी, किस मीडियम की होगी, डायमंड की होगी। और सबसे कम की अगर हम बात करें तो सबकी सबसे कम जो होगा वो हो जाएगा एयर। क्लियर है? तो इसका आंसर आप किस इस तरह से देख सकते हैं। Diamond has the highest refractive index, hence it has the highest optical density. इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सबसे ज़्यादा है इसलिए ऑप्टिकल डेंसिटी इसकी सबसे ज़्यादा होगी। Air has the lowest refractive index and hence it has the lowest optical density. Clear हुआ? चलिए, तो यहाँ से इस क्वेश्चन को हम समझ गए। ऑप्टिकल डेंसिटी को बस समझ जाइएगा। आप इस तरह से भी समझ सकते हैं कि कितने एक्सटेंट पर जब लाइट रे जो है वो अपने नॉर्मल की तरफ या अवे फ्रॉम नॉर्मल बेंड हो रही है, जा रही है, तो उसी को ही हम उसकी ऑप्टिकल डेंसिटी कहते हैं। जितना ज़्यादा डेंस कोई मीडियम होगा उतनी स्लो हमारे लाइट की स्पीड हो जाती है। क्लियर है? चलिए अब आगे चलेंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। So you are given the kerosene, turpentine and water. In which of these does the light travel fastest? अब बताइए, अभी हमारा आंसर सॉल्व हो, अभी आपको आंसर मिल जाएगा अगर आपने इसके पहले का क्वेश्चन समझा है तो। अब आपको तीन चीजें दी हुई हैं, केरोसिन, टर्पटाइन एंड वाटर। ठीक है, आपसे पूछा गया होगा है कि सबसे ज़्यादा जो लाइट ट्रेवल होगी, सबसे ज़्यादा फास्ट स्पीड किस में होगी। तो चलिए एक बार मैं आपको फिर से वही चार्ट दिखा देती हूँ। अब देखिए केरोसिन को देखिए, ठीक है, वाटर एंड एयर, ठीक है, यही तीनों चीज़ें आपसे पूछी हुई हैं। देख लेते हैं एक बार, नहीं, केरोसिन, टर्पटाइन एंड वाटर।
ओके, अब देखिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सबसे कम किसका है? 1.33 वाटर का, उसके बाद केरोसिन का, और सबसे ज़्यादा किसका है इन तीनों के कंपैरिजन में? इस ऑयल का, टर्पटाइन ऑयल का, ऑयल का। दैट मीन्स अगर हमसे यहाँ क्वेश्चन पूछा गया है कि केरोसिन, टर्पटाइन एंड वाटर में से लाइट ट्रेवल जो होगा वो किसमें सबसे ज़्यादा फास्ट होगा, तो ऑब्वियस सी बात है सबसे ज़्यादा किसमें फास्ट होगा? वाटर में। क्यों इसमें सबसे ज़्यादा वाटर, अ, लाइट का ट्रेवल फास्ट होगा? क्योंकि केरोसिन और टर्पटाइन के कंपैरिजन में वाटर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम है, मतलब कि उसकी ऑप्टिकल डेंसिटी कम है, इसी वजह से जो लाइट है इसमें थोड़ी तेज़ ट्रेवल करेगी as compare to kerosene and turpentine. और सबसे ज़्यादा टाइम किसमें लगेगा फ्लो होने में? टर्पटाइन में। Okay, so speed of the light is speed of the light in the air and refractive index in the medium. ठीक है, अगर मुझे स्पीड ऑफ द लाइट निकालना है किसी पर्टिकुलर मीडियम की तो मुझे उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पता होना चाहिए और स्पीड ऑफ द लाइट। अब हमें स्पीड ऑफ द लाइट पता है three into eight ten to the power eight metre per second होती है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमें याद हो ही जाएगा तो हमने उस चार्ट से निकाल लिया। अब यहाँ से हमें स्पीड ऑफ द लाइट पता चल जाएगी, जिसमें सबसे ज़्यादा स्पीड ऑफ द लाइट है उससे हम आइडेंटिफाई कर लेंगे। Okay, so refractive index of the medium निकालने के लिए आप क्या करते हो? Speed of the light in the air and speed of the light in the medium. ठीक, since speed of the light in the air is always constant, hence speed of the light in the medium equals to constant divided by refractive index of the medium. अब यहाँ पे इसको अपन सॉल्व करके देख लेते हैं। तो हमें रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सभी का पता था, मतलब अभी हमें क्या है कि हमें स्टेटमेंट के थ्रू तो हमने बता दिया कि सबसे ज़्यादा जो लाइट फास्ट होगी वो वाटर के अंदर होगी, तो उसको प्रूफ कैसे करेंगे? तो हमें रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का फॉर्मूला पता है, क्या होता है? Speed of the light in the air divided by speed of the light in the medium. अब हमें मीडियम का नहीं पता है, लेकिन हमें रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का थोड़ा आइडिया है, तो वो कितना कितना होता है। तो जैसे हमें पता है कि कैरोसिन का 1.44 है, टर्पटाइन ऑयल का 1.47 होता है, वाटर का 1.33 होता है। बस कुछ नहीं कर देना है, इन तीनों चीज़ों को उठाइए और कांस्टेंट डिवाइडेड बाय इनका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कर दीजिए, जिसकी वैल्यू सबसे ज़्यादा आएगी उससे आपको समझ में आ जाएगा और प्रूफ भी हो जाएगा कि सबसे ज़्यादा अगर केरोसिन, टर्पटाइन और वाटर की बात की जाए तो वाटर में जो लाइट का ट्रेवल है वो मतलब लाइट की जो स्पीड है वो एज कंपेयर टू केरोसिन और टर्पटाइन ऑयल सबसे ज़्यादा होगी। ठीक है, चलिए अब आ जाते हैं फटाफट से हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। पीए जी भी बड़े परेशान हैं कि क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन, बड़े घबराए हुए हैं, चलिए इनको आंसर दे देते हैं। तो अब यहाँ पे आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिया हुआ है डायमंड का। What is, what is the meaning of this statement? अब यहाँ पर आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिया है 2.42। अब इसका मतलब क्या हुआ? रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का आपको मतलब समझाना है। अब हम जानते हैं कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है, speed of the light in the air divided by speed of the light in the medium. तो बेसिकली ये हमें ये रेशियो बता रहा है कि जब आपका एक मीडियम एयर है और दूसरा मीडियम डायमंड है तो उसमें कितने रेशियो में लाइट की स्पीड में अंतर आया है। ठीक है, मतलब जब आपके ऑब्वियसली हमें पता है कि एयर में सबसे ज़्यादा स्पीड होती है लाइट की three into ten to the power eight metre per second, लेकिन वहीं अगर दूसरे मीडियम की बात की जाए तो उसमें लाइट की स्पीड कम हो जाती है। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से हमें क्या समझ में आ रहा है? अब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू है 2.42 और जनरली जितने हमारे मीडियम होते हैं उनमें रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है 1.42, मतलब कि सबसे ज़्यादा रेशियो किसमें आ रहा है? लाइट का एयर के कंपैरिजन में सबसे ज़्यादा रेशियो जो दूसरे मीडियम के साथ में आ रहा है वो है डायमंड। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब साफ-साफ यही है कि जो लाइट की स्पीड है वो सबसे कम किसमें होती है? डायमंड में होती है। इसलिए जो डायमंड है ना वो आपको काफ़ी चमकता हुआ दिखाई देता है क्योंकि लाइट का जो ट्रेवल है उसमें बहुत ज़्यादा स्लो होता है। क्लियर है? So the refractive index of diamond is 2.42। Okay, so V equals to C by N, जहां पर एन आपको 2.42 दिया है, वी हो जाएगा speed of the light in diamond. So which means that the speed of the light in, of diamond is 1 upon 2.42 times the speed of the light in the free space. ठीक है, मतलब कि अगर जो फ्री स्पेस में लाइट की स्पीड होती है उसका 1 upon 2.42 times क्या होता है? Speed of the light in diamond. मतलब कि काफी स्लो जो स्पीड ऑफ लाइट है डायमंड के अंदर हो जाती है। आप सबको समझ में आ रहा है ना? कंफ्यूज तो नहीं हो रहे? कंफ्यूज होने की देखिए कोई बात ही नहीं है। सिंपल से आप ये समझिए कि जिसका जितना ज्यादा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है उतनी ज्यादा स्पीड ऑफ लाइट उसमें कम हो जाएगी। क्लियर है? तो 2.42 को देख करके हमें यही बात समझ में आती है कि पहली चीज तो एयर के कंपैरिजन में डायमंड के अंदर काफी स्लो स्पीड ऑफ लाइट होती है, और अगर हम इसका फैक्टर निकालें कि कितनी स्लो होती है तो अगर हमें फॉर्मूला पता है तो हम जानते हैं कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है speed of the light in air divided by speed of the light in the medium. तो हम इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं, speed of the light in the medium, ठीक है, equals to speed in air divided by refractive index. ठीक है, और इस फॉर्मूले से हमें ये समझ में आ जाएगा कि अगर मैं इसे निकालूं तो क्योंकि स्पीड हमेशा एयर में कांस्टेंट होती है इसलिए हम इसको 1 लिख सकते हैं, और यहाँ पे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है 2.42, तो इसका मतलब क्या हो गया कि speed of the light in medium कितना होता है 1/2.42 ऑफ क्या, किसके, स्पीड ऑफ एयर के। ठीक है, मतलब कि इतने का फर्क आ जाता है, क्योंकि अगर एयर की speed three into ten to the power eight है, लाइट की स्पीड सॉरी, तो डिवाइडेड बाय अगर 2.42 करोगे तो आपको क्या मिलेगा, आपको मिलेगा speed of light in medium. तो ऑब्वियस सी बात है वो काफ़ी कम आएगी। समझ में आई बात? तो इसका मतलब कि डायमंड में काफ़ी कम स्पीड ऑफ लाइट हो जाती है। क्लियर है? और यही क्वेश्चन आपसे पूछा हुआ है। चलिए Define one dioptre of power of lens. ठीक है, अब वन डायप्टर इक्वल्स टू क्या होता है? तो वन डायप्टर इक्वल्स टू होता है पावर ऑफ लेंस होती है। पावर क्या होती है लेंस की? पी इक्वल्स टू होता है वन अपॉन एफ। अब देखिए अपन लेंस पे आ चुके हैं, ठीक है। तो one dioptre power of lens whose focal length is one metre. तो वन डायप्टर का मतलब क्या होता है? One dioptre is defined as the power of lens whose focal length is one metre. तो वन डायप्टर का मतलब क्या, ये लेंस की पावर का यूनिट होता है, जिसका मतलब होता है कि एक ऐसा लेंस जिसकी फोकल लेंथ कितनी है, वन मीटर है। So power of lens is one upon focal length of the lens. So one dioptre is defined as the power of lens whose focal length is one metre. Clear है? चलिए अब आगे चलेंगे। अब यहाँ पे देखिए आपको एक क्वेश्चन दिया हुआ है, a convex lens forms a real and inverted image of a needle at a distance of 50 centimeter from it. अब आपको यहाँ पर कौन सा लेंस दिया हुआ है? कॉन्वेक्स लेंस दिया हुआ है, ठीक है। अब ये जो कॉन्वेक्स लेंस है वो कैसे इमेज क्रिएट कर रहा है? अब ये जो कॉन्वेक्स लेंस है वो हमें रियल और इन्वर्टेड इमेज दे रहा है, ठीक है। कितने डिस्टेंस पे दे रहा है? 50 centimetre from it. Where is the needle placed in front of the convex lens if the image is equal to the size of the object? क्या बताया उन्होंने? Image is equal to the size of the object. अब भाई इसको सॉल्व करें, इससे पहले जरूरी है एक कॉन्सेप्ट को समझना, ठीक है। क्या कॉन्सेप्ट को समझना कि हमें ये पता होना चाहिए कि, कि हमने जब पढ़ा था image formation of by lens, तो हमने चार पांच कुछ ऐसी पोजीशंस बनाई थी जिससे हमें समझ में आ जाता है कि अगर इस पोजीशन पे कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ होगा तो उसका इमेज का फॉर्मेशन किस तरह से होगा, ठीक है। तो चलिए एक बार हम फटाफट से उसी चीज को रिवाइज कर लेते हैं। देखिए अब आपको एक बात पता है कि जो हमारा लेंस है वो दो सरफेसेस से मिलके बनता है, है ना, और इसके जो मिडिल पॉइंट होता है उसे हम कहते हैं ऑप्टिकल सेंटर। अब जैसा हमने देखा कि दो स्फेयर से हम इसको मिला करके बनाते हैं, इसलिए इसके दो सेंटर्स होंगे। ये हो गया आपका सी वन और ये सी टू, ठीक है। अब यहाँ पे अगेन ये क्या होगा आपका फोकस, ये एफ वन एंड ये एफ टू, ये क्या हो जाएगा two F one and this one is two F two, ठीक है। ओके, ये पॉइंट को हम टू एफ वन कहते हैं क्योंकि double, double of the focus होता है, इसको भी अपन लिख सकते हैं टू एफ टू, ठीक है। अब यहाँ पे अगर फोकल लेंथ की बात करें तो फोकल लेंथ क्या होगी ये हमें पता होना चाहिए, ठीक है। अब हम वो डिफरेंट पोजीशंस की बात कर रहे थे, तो डिफरेंट पोजीशंस का मतलब क्या होता है, या तो ऑब्जेक्ट किस किस के बीच में हो, ओ और एफ वन के बीच में हो, या ऑब्जेक्ट आपका सी वन और एफ वन के बीच में हो, या सी वन पर हो, या बियॉन्ड सी हो, या एट इन्फिनिटी हो, ठीक है। ये सारी पोजीशंस हमने देखी थी। और सेम आपको साइज कब मिलता है, सेम साइज मिलता है जब हमारा ऑब्जेक्ट किस पे रखा हुआ है, सी वन पे रखा हुआ है, ठीक है। अब ऑब्जेक्ट चाहे कहीं भी रखा हुआ हो, ठीक है, मान लीजिए कि यहाँ पर ऑब्जेक्ट यहीं पर है, सी वन पर है, ठीक है, तो उसका इमेज का फॉर्मेशन कैसे होगा और उसकी फोकल लेंथ क्या होगी, ये सारी चीज़ें आपको समझनी पड़ेगी।
जब भी आप Mirror Formula करें या Lens Formula करें, आपको सबसे पहले ना दो तीन चीज़ें पता होना चाहिए, ठीक है। ये फटाफट से एक रिवीजन है कि Lens Formula होता क्या है। देखिए, अगर Lens Formula की बात करें तो Lens Formula होता है one upon F equals to one by V minus one by U. ये क्या है आपका Lens Formula, where V is distance of image, U is distance of object, F is focal length. अब क्या है कि फोकल लेंथ यहाँ पे थोड़ी सी चेंज हो जाती है, हमें देखना पड़ता है कि इमेज कहाँ पर क्रिएट हो रही है। अगर हम कॉन्वेक्स लेंस की बात करें, ठीक है, तो कॉन्वेक्स लेंस के केस में क्या होगा, ये लाइट रे आएगी, ठीक है, जो कि प्रिंसिपल एक्सिस से पैरेलल है, तो पैरेलल होने के बाद कहाँ पर जाएगी, आपके एफ टू से होकर के जाएगी, ठीक है। कैसी भी पैरेलल लाइंस आएंगी Refraction के बाद क्या होंगी, एफ टू पर जाकर के मिलती हैं, ठीक है। अगर वहीं मैं कॉनकेव लेंस बनाऊंगी तो कॉनकेव लेंस के केस में क्या होगा, ये होता है आपका कॉन्वर्जिंग लेंस, कन्वर्जेंट लेंस होता है, कन्वर्ज करता है क्योंकि ये चीज़ों को, लाइट को। ये होता है आपका डाइवर्जिंग लेंस। डाइवर्जिंग लेंस का मतलब क्या है, इसमें भी हम वही सारी चीज़ें बना देते हैं पहले, ठीक है। यह हो गया आपका C one, F one, C two, F two. क्योंकि लाइट रे जब आती है आफ्टर Refraction क्या होती है, इस तरह से अपने पाथ से Refraction के बाद चली जाती हैं, एफ टू पर जाकर के नहीं मिलती। अब हम क्या करते हैं, इसलिए इसको वर्चुअली यहाँ से मिला देते हैं, ठीक है। तो अब बात आती है फोकल लेंथ की। तो फोकल लेंथ क्या होगी, जहां पर आकर के लाइट रेज मिल रही है एफ वन पर, उसको हम उसकी फोकल लेंथ कहेंगे। तो इसकी फोकल लेंथ क्या होगी, ये ये वाली जो है ये इसकी फोकल लेंथ है, ठीक है। ये जो है ये इसकी फोकल लेंथ है। अब हम ये क्यों समझा रहे हैं, इसलिए समझा रहे हैं क्योंकि यहाँ पर आपको देखना है फोकल लेंथ का साइन। क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले आपको पता होना चाहिए कि कॉन्वेक्स लेंस है या कॉन्केव लेंस है, उसके अकॉर्डिंग फोकल लेंथ जो है वो उसको आपको पॉजिटिव लेना पड़ेगा या नेगेटिव लेना पड़ेगा। अब पॉजिटिव और नेगेटिव कैसे लोगे, तो अब इसमें आपको कार्टेशियन साइन कन्वेंशन पता होना चाहिए। कार्टेशियन, कार्टेशियन साइन कन्वेंशन के अकॉर्डिंग अगर कोई भी हॉरिजॉन्टल लाइन पर लेफ्ट साइड में सारी चीजें आएंगी तो आप उसको सॉरी नेगेटिव लोगे, और राइट साइड में अगर कोई चीज आएगी तो आप उसको पॉजिटिव लोगे। अपवर्ड डायरेक्शन में सारी चीजों को पॉजिटिव लेना है और डाउनवर्ड डायरेक्शन की सारी चीजों को नेगेटिव लेना है। बेसिकली ये वाली लाइन हाइट को रिप्रेजेंट करती है और ये वाली लाइन जो है ये डिस्टेंस को रिप्रेजेंट करती है। तो अब कॉन्वेक्स लेंस की फोकल लेंथ की बात की जाए तो वो किस साइड आपको मिल रही है, कॉन्वेक्स लेंस की अगर फोकल लेंथ की बात की जाए तो ये हमें राइट साइड पे मिल रही है। कहाँ मिल रही है, राइट साइड पे, ठीक है। और आपके कॉन्केव लेंस की फोकल लेंथ कहाँ मिल रही है, लेफ्ट साइड पर। तो लेफ्ट साइड पर होने की वजह से कॉन्वेक्स के केस में क्या होती है फोकल लेंथ, फोकल लेंथ की बात करें कॉन्वेक्स के केस में तो ये आपको कैसी मिलेगी, पॉजिटिव मिलेगी। और कॉन्केव के केस की बात करें तो इस केस में जो हमारी फोकल लेंथ होगी वो कैसी होगी, नेगेटिव होगी। ठीक है, तो पहली चीज तो आपको ये याद रखनी है कि कॉन्वेक्स लेंस है या कॉन्वेक्स, कॉन्केव लेंस है, तो कॉन्वेक्स लेंस है, इसका मतलब फोकल लेंथ क्या होना है, फोकल लेंथ जो है ये हमारी नेगेटिव होगी, सॉरी पॉजिटिव होगी। क्लियर है? अब ये चीज आप समझ गए, फोकल लेंथ का कॉन्सेप्ट समझ गए। ठीक है, अब इसको मैं रफ करती हूँ, यहाँ पर मैं फोकल लेंथ लिख देती हूँ, क्या है जो कि पॉजिटिव। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट चीज दिया हुआ है आपको, एक और चीज समझने की जरूरत है, क्या दिया हुआ है आपको, मैग्निफिकेशन दिया हुआ है। ठीक है, convex lens produces the 50 centimetre के डिस्टेंस पर रियल और इन्वर्टेड इमेज प्रोड्यूस कर रहा है। ठीक है, अब देखिए अगर रियल इमेज मिल रही है तो मैग्निफिकेशन को आप क्या लेते हो, मैग्निफिकेशन हो जाता है आपका नेगेटिव। ठीक है, ये कैसे समझ में आया, तो ये देखिए कि आपको जो रियल इमेज है वो हमेशा किस साइड पे मिलेगी, रियल इमेज जो है वो हमें हमेशा लेफ्ट साइड पे मिलती है। तो जितना भी मैग्नीफाइड कोई चीज़ बनेगी तो वो रियल साइड, रियल अगर तभी होगी जब वो लेफ्ट साइड पर हो, तो आप उसको क्या लोगे, नेगेटिव साइन से रिप्रेजेंट करोगे। ठीक है, अब दूसरी चीज कि ऑब्जेक्ट और इमेज का जो साइज है उसकी बात आ जाती है। अगर ऑब्जेक्ट का साइज इमेज के साइज से इक्वल है तो मैग्निफिकेशन आपका कितना होता है, वन होता है। किस केस में, अगर ऑब्जेक्ट इक्वल्स टू उसकी इमेज। ठीक है, ये मैं यहाँ पर साइज मेंशन नहीं कर रही हूँ बार बार, आप समझ जाइएगा। अगर m की वैल्यू वन से ज्यादा होती है तो क्या होगा, ऑब्जेक्ट का जो साइज है, मतलब इमेज का जो साइज है वो ऑब्जेक्ट के साइज से बड़ा होगा। अगर हम बात करें इस केस की, ठीक है, तो इस केस का मतलब क्या होगा कि मतलब कि m से, मतलब अगर m से छोटी है, ठीक है, वन से छोटी है, तो इसका मतलब क्या कि ऑब्जेक्ट का साइज बड़ा है और इमेज का साइज छोटा है, है ना। तो ये सारे केसेस आपको थोड़े से याद में रखना है, ध्यान रखना है। तो अब देखिए वापस हम इस क्वेश्चन पे आ जाते हैं। अब यहाँ पे आपको क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि सबसे पहले तो ये 50 सेंटीमीटर क्या है, तो ये जो 50 सेंटीमीटर है ये हमें दी हुई है किसकी वैल्यू, v की वैल्यू। क्यों v की वैल्यू दी हुई है, क्योंकि ये क्या बता रहे हैं, convex lens forms a real and inverted image. ये कॉन्वेक्स लेंस क्या बना रहा है, ये कॉन्वेक्स लेंस जो है वो एक इमेज क्रिएट कर रहा है, कितने डिस्टेंस पर, 50 सेंटीमीटर पर। ठीक है, 50 सेंटीमीटर पर कर रहा है। चलिए समझ गए हम। अब दूसरी बात ये कि इस 50 सेंटीमीटर को आप पॉजिटिव लेंगे या फिर नेगेटिव लेंगे, तो कैसी इमेज हो रही है, रियल इमेज है और कैसी है, इन्वर्टेड इमेज है। तो ये कहाँ पे मिलेगी आपको बताइए, आपको ये हमेशा कॉन्वेक्स की बात करेंगे तो आपको कौन से साइड पे मिलेगी, ये राइट साइड पर ही मिलेगी। तो आप इसको क्या लेंगे, पॉजिटिव ही लेंगे, क्योंकि इमेज कहाँ क्रिएट हो गया आपके इस साइड पर, है ना। और दूसरी चीज इसको कैसे समझे हम, इसको ऐसे समझे कि यहाँ पर मैग्निफिकेशन जो है वो है वन। कैसे वन है? वन है क्योंकि ऑब्जेक्ट का साइज किसके बराबर है, इमेज के साइज के बराबर। याद रखिए, है ना, बहुत टफ नहीं है, आराम से देखिए। यहाँ पर इमेज का साइज और ऑब्जेक्ट का साइज बराबर है, मतलब है मैग्निफिकेशन वन, और इसको हम नेगेटिव ले रहे हैं। नेगेटिव लेने का कारण क्या है? नेगेटिव लेने का कारण यह है कि रियल इमेज क्रिएट हो रही है, ठीक है। और अगर मैं फिर से बता दूं कि कॉन्वेक्स लेंस की अगर बात करें तो कहां पर आपको रियल इमेज मिलेगी, इसकी किस साइड पर रियल इमेज मिलेगी, तो आपको राइट साइड पर रियल इमेज मिलेगी, ठीक है। और राइट साइड है अगर इमेज तो आप राइट साइड के लिए इमेज को क्या लोगे, पॉजिटिव लोगे। क्या लोगे राइट साइड के लिए, अपन पॉजिटिव लेते हैं कार्टेशियन रूल के अकॉर्डिंग। कार्टेशियन रूल हमारा यही कहता है, ठीक है। तो आपका ऑब्वियस सी बात है, अगर कॉन्वेक्स लेंस है और कॉन्वेक्स लेंस के केस में अब इमेज बन रही है तो वो इसी साइड बनेगी। तो वी को इसलिए आप क्या लोगे, वी को हम इसलिए 50 पॉजिटिव लेंगे, ठीक है। क्यों पॉजिटिव ले रहे हैं, क्योंकि इमेज किस साइड बन रही है, रियल इमेज बन रही है, इन्वर्टेड बन रही है, तो वो किस साइड बन रही है, वो इमेज जो है वो आपके राइट साइड पर क्रिएट हो रही है। क्लियर है? चलिए अब इतनी चीज समझ में आ गई, अब आगे बढ़ते हैं। अब हमें इसमें क्या फाइंड आउट करना है, हमें पहले तो देखिए पावर निकालनी है। अब पावर क्या होती है, पावर इक्वल्स टू होती है P equals to one upon F, ठीक है। और दूसरी चीज क्या निकालनी है आपको, where is the needle placed, मतलब कि यू की वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है, ठीक है। अब देखिए, अब बारी आती है कि हम इसे कैसे निकालें। हमारे पास लेंस फॉर्मूला है one upon F equals to one by V minus one by U, लेकिन मुझे यहाँ पर यू नहीं पता, मुझे यहाँ पर एफ नहीं पता, ठीक है, ना एफ पता है ना यू पता है, तो भाई कैसे चलेगी गाड़ी। तो अब देखिए कि we know that m equals to क्या होता है, H naught upon H I, मतलब कि ऑब्जेक्ट की हाइट डिवाइडेड बाय किसकी हाइट, इमेज की height. Also m equals to क्या होता है, we by you, ठीक है, we by you होता है। अब यहाँ पे एम आपका नेगेटिव है, ठीक है, वी हो गया और ये यू हो गया, ठीक। अब वी क्या है आपका 50 सेंटीमीटर है ना, तो ये हो गया आपका 50, यू की वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारी, माइनस फिफ्टी सेंटीमीटर, मतलब कि यू किस साइड पर होगा, यू जो है ये आपके लेफ्ट साइड पर होगा और कितनी दूरी पर होगा, 50 सेंटीमीटर की डिस्टेंस पर होगा। माइनस हमारा साइन ऑटोमेटिकली आ ही गया है क्योंकि हमने मैग्निफिकेशन को नेगेटिव लिया, क्योंकि रियल इमेज ये बना रहा था, तो हमारे पास यू की वैल्यू आ गई। अब देखिए कि आपको एफ की वैल्यू निकालनी है, तो आप कैसे निकाल सकते हैं एफ की वैल्यू, इस फॉर्मूले का यूज करके हम एफ को फाइंड आउट कर लेंगे, ठीक। एफ की वैल्यू क्या हो जाएगी, one upon F equals to one upon minus fifty, ठीक है, क्योंकि अब, आ, फिफ्टी है, सॉरी वन अपॉन फिफ्टी Minus one upon minus fifty, तो माइनस माइनस ये हो जाएगा प्लस, तो हो जाएगा टू अपॉन फिफ्टी, ठीक है। तो क्या वैल्यू आ जाएगी इसकी, तो वन अपॉन एफ ये हो गया, ठीक है। हम इसको क्या लिख सकते हैं, F equals to fifty by two, तो ये क्या हो जाएगा ट्वेंटी फाइव। तो फोकल लेंथ कितनी आ गई आपकी, ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर आ गई यहाँ से, क्लियर है। तो हमारे पास क्या आ गया अब, ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर वैल्यू आ चुकी है, यहाँ से यू की वैल्यू हमें मिल गई है। अब हमें पी की वैल्यू निकालनी है, तो काफ़ी आसान है। ये देखिए इतना हमें क्वेश्चन समझ में आ गया। अब आगे चलेंगे तो देखिए इमेज की डिस्टेंस दी हुई थी, हाइट दी हुई है, हाइट ऑफ द ऑब्जेक्ट। यहाँ से हमने मैग्निफिकेशन फॉर्मूले की हेल्प से क्या फाइंड आउट कर लिया, मैग्निफिकेशन की फॉर्मूले से हमने यू की वैल्यू फाइंड आउट कर ली थी, ठीक है। आगे बढ़े तो हमने क्या किया, वन अपॉन एफ के यूज से फोकल लेंथ निकाली जो कि 25 सेंटीमीटर थी। अब हमें पावर ऑफ लेंस निकालनी है, ठीक है। तो अब देखिए कि सबसे पहले तो सॉरी सबसे पहले कि यहाँ पे पावर ऑफ लेंस का फॉर्मूला क्या होता है, P equals to one upon F. देखिए मैं डायरेक्टली आपको वो भी दिखा सकती हूँ, लेकिन जब आप पहले चीज़ों को सॉल्व करना सीख लेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा, है ना। तो P इक्वल्स टू क्या होता है, वन अपॉन एफ। तो वन अपॉन एफ की वैल्यू कितनी है, ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। अब मैंने देखा था कि भाई पावर की जो वैल्यू है अपन उसको डायप्टर में लेते हैं, ठीक है, और वन डायप्टर इक्वल्स टू क्या होता है, one dioptre equals to one metre, ठीक है। अब मुझे क्या करना पड़ेगा, सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो चलिए हम इसको मीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा one upon twenty five into ten to the power minus two, ठीक है। ये मीटर में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। अब हम इसको और सॉल्व कर लेंगे तो क्या हो जाएगा ये। देखिए अब आपको एक बात पता है कि जो हमारा लेंस है वो दो सरफेसेस से मिलके बनता है, है ना, और इसके जो मिडिल पॉइंट होता है उसे हम कहते हैं ऑप्टिकल सेंटर। अब जैसा हमने देखा कि दो स्फेयर से हम इसको मिला करके बनाते हैं, इसलिए इसके दो सेंटर्स होंगे। ये हो गया आपका सी वन और ये सी टू, ठीक है। अब यहाँ पे अगेन ये क्या होगा आपका फोकस, ये एफ वन एंड ये एफ टू, ये क्या हो जाएगा two F one and this one is two F two, ठीक है। ओके, ये पॉइंट को हम टू एफ वन कहते हैं क्योंकि double double of the focus होता है, इसको भी अपन लिख सकते हैं टू एफ टू, ठीक है। अब यहाँ पे अगर फोकल लेंथ की बात करें तो फोकल लेंथ क्या होगी ये हमें पता होना चाहिए, ठीक है। अब हम वो डिफरेंट पोजीशंस की बात कर रहे थे, तो डिफरेंट पोजीशंस का मतलब क्या होता है, या तो ऑब्जेक्ट किस किस के बीच में हो, ओ और एफ वन के बीच में हो, या ऑब्जेक्ट आपका सी वन और एफ वन के बीच में हो, या सी वन पर हो, या बियॉन्ड सी हो, या एट इन्फिनिटी हो, ठीक है। ये सारी पोजीशंस हमने देखी थी। और सेम आपको साइज कब मिलता है, सेम साइज मिलता है जब हमारा ऑब्जेक्ट किस पे रखा हुआ है, सी वन पे रखा हुआ है, ठीक है। अब ऑब्जेक्ट चाहे कहीं भी रखा हुआ हो, ठीक है, मान लीजिए कि यहाँ पर ऑब्जेक्ट यहीं पर है, सी वन पर है, ठीक है, तो उसका इमेज का फॉर्मेशन कैसे होगा और उसकी फोकल लेंथ क्या होगी, ये सारी चीज़ें आपको समझनी पड़ेगी। जब भी आप मिरर फॉर्मूला करें या लेंस फॉर्मूला करें, आपको सबसे पहले ना दो तीन चीज़ें पता होना चाहिए, ठीक है। ये फटाफट से एक रिवीजन है कि लेंस फॉर्मूला होता क्या है।
देखिए अगर लेंस फॉर्मूला की बात करें तो लेंस फॉर्मूला होता है one upon F equals to one by V minus one by U. ये क्या है आपका lens formula, where V is distance of image, U is distance of object, F is focal length. अब क्या है कि फोकल लेंथ यहाँ पे थोड़ी सी चेंज हो जाती है, हमें देखना पड़ता है कि इमेज कहाँ पर क्रिएट हो रही है। अगर हम कॉन्वेक्स लेंस की बात करें, ठीक है, तो कॉन्वेक्स लेंस के केस में क्या होगा, ये लाइट रे आएगी, ठीक है, जो कि प्रिंसिपल एक्सिस से पैरेलल है, तो पैरेलल होने के बाद कहाँ पर जाएगी, आपके एफ टू से होकर के जाएगी, ठीक है। कैसी भी पैरेलल लाइंस आएंगी Refraction के बाद क्या होंगी, एफ टू पर जाकर के मिलती हैं, ठीक है। अगर वहीं मैं कॉनकेव लेंस बनाऊंगी तो कॉनकेव लेंस के केस में क्या होगा, ये होता है आपका कॉन्वर्जिंग लेंस, कन्वर्जेंट लेंस होता है, कन्वर्ज करता है क्योंकि ये चीज़ों को, लाइट को। ये होता है आपका डाइवर्जिंग लेंस। डाइवर्जिंग लेंस का मतलब क्या है, इसमें भी हम वही सारी चीज़ें बना देते हैं पहले, ठीक है। यह हो गया आपका C one, F one, C two, F two. क्योंकि लाइट रे जब आती है आफ्टर Refraction क्या होती है, इस तरह से अपने पाथ से रिफ्लेक्ट, Refraction के बाद चली जाती हैं, एफ टू पर जाकर के नहीं मिलती। अब हम क्या करते हैं, इसलिए इसको वर्चुअली यहाँ से मिला देते हैं, ठीक है। तो अब बात आती है फोकल लेंथ की। तो फोकल लेंथ क्या होगी, जहां पर आकर के लाइट रेज मिल रही है एफ वन पर, उसको हम उसकी फोकल लेंथ कहेंगे। तो इसकी फोकल लेंथ क्या होगी, ये, ये वाली जो है ये इसकी फोकल लेंथ है, ठीक है। ये जो है ये इसकी फोकल लेंथ है। अब हम ये क्यों समझा रहे हैं, इसलिए समझा रहे हैं क्योंकि यहाँ पर आपको देखना है फोकल लेंथ का साइन। क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले आपको पता होना चाहिए कि कॉन्वेक्स लेंस है या कॉन्केव लेंस है, उसके अकॉर्डिंग फोकल लेंथ जो है वो उसको आपको पॉजिटिव लेना पड़ेगा या नेगेटिव लेना पड़ेगा। अब पॉजिटिव और नेगेटिव कैसे लोगे, तो अब इसमें आपको कार्टेशियन साइन कन्वेंशन पता होना चाहिए। कार्टेशियन, कार्टेशियन साइन कन्वेंशन के अकॉर्डिंग अगर कोई भी हॉरिजॉन्टल लाइन पर लेफ्ट साइड में सारी चीजें आएंगी तो आप उसको सॉरी नेगेटिव लोगे, और राइट साइड में अगर कोई चीज आएगी तो आप उसको पॉजिटिव लोगे। अपवर्ड डायरेक्शन में सारी चीजों को पॉजिटिव लेना है और डाउनवर्ड डायरेक्शन की सारी चीजों को नेगेटिव लेना है। बेसिकली ये वाली लाइन हाइट को रिप्रेजेंट करती है और ये वाली लाइन जो है ये डिस्टेंस को रिप्रेजेंट करती है। तो अब कॉन्वेक्स लेंस की फोकल लेंथ की बात की जाए तो वो किस साइड आपको मिल रही है, कॉन्वेक्स लेंस की अगर फोकल लेंथ की बात की जाए तो ये हमें राइट साइड पे मिल रही है। कहाँ मिल रही है, राइट साइड पे, ठीक है। और आपके कॉन्केव लेंस की फोकल लेंथ कहाँ मिल रही है, लेफ्ट साइड पर। तो लेफ्ट साइड पर होने की वजह से कॉन्वेक्स के केस में क्या होती है फोकल लेंथ, फोकल लेंथ की बात करें कॉन्वेक्स के केस में तो ये आपको कैसी मिलेगी, पॉजिटिव मिलेगी। और कॉन्केव के केस की बात करें तो इस केस में जो हमारी फोकल लेंथ होगी वो कैसी होगी, नेगेटिव होगी। ठीक है, तो पहली चीज तो आपको ये याद रखनी है कि कॉन्वेक्स लेंस है या कॉन्वेक्स, कॉन्केव लेंस है, तो कॉन्वेक्स लेंस है, इसका मतलब फोकल लेंथ क्या होना है, फोकल लेंथ जो है ये हमारी नेगेटिव होगी, सॉरी पॉजिटिव होगी। क्लियर है? अब ये चीज आप समझ गए, फोकल लेंथ का कॉन्सेप्ट समझ गए। ठीक है, अब इसको मैं रफ करती हूँ, यहाँ पर मैं फोकल लेंथ लिख देती हूँ, क्या है जो कि पॉजिटिव। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट चीज दिया हुआ है आपको, एक और चीज समझने की जरूरत है, क्या दिया हुआ है आपको, मैग्निफिकेशन दिया हुआ है। ठीक है, convex lens produces the 50 centimetre के डिस्टेंस पर रियल और इन्वर्टेड इमेज प्रोड्यूस कर रहा है। ठीक है, अब देखिए अगर रियल इमेज मिल रही है तो मैग्निफिकेशन को आप क्या लेते हो, मैग्निफिकेशन हो जाता है आपका नेगेटिव। ठीक है, ये कैसे समझ में आया, तो ये देखिए कि आपको जो रियल इमेज है वो हमेशा किस साइड पे मिलेगी, रियल इमेज जो है वो हमें हमेशा लेफ्ट साइड पे मिलती है। तो जितना भी मैग्नीफाइड कोई चीज़ बनेगी तो वो रियल साइड, रियल अगर तभी होगी जब वो लेफ्ट साइड पर हो, तो आप उसको क्या लोगे, नेगेटिव साइन से रिप्रेजेंट करोगे। ठीक है, अब दूसरी चीज कि ऑब्जेक्ट और इमेज का जो साइज है उसकी बात आ जाती है। अगर ऑब्जेक्ट का साइज इमेज के साइज से इक्वल है तो मैग्निफिकेशन आपका कितना होता है, वन होता है। किस केस में, अगर ऑब्जेक्ट इक्वल्स टू उसकी इमेज। ठीक है, ये मैं यहाँ पर साइज मेंशन नहीं कर रही हूँ बार बार, आप समझ जाइएगा। अगर m की वैल्यू वन से ज्यादा होती है तो क्या होगा, ऑब्जेक्ट का जो साइज है, मतलब इमेज का जो साइज है वो ऑब्जेक्ट के साइज से बड़ा होगा। अगर हम बात करें इस केस की, ठीक है, तो इस केस का मतलब क्या होगा कि मतलब कि m से, मतलब अगर m से छोटी है, ठीक है, वन से छोटी है, तो इसका मतलब क्या कि ऑब्जेक्ट का साइज बड़ा है और इमेज का साइज छोटा है, है ना। तो ये सारे केसेस आपको थोड़े से याद में रखना है, ध्यान रखना है। तो अब देखिए वापस हम इस क्वेश्चन पे आ जाते हैं। अब यहाँ पे आपको क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि सबसे पहले तो ये 50 सेंटीमीटर क्या है, तो ये जो 50 सेंटीमीटर है ये हमें दी हुई है किसकी वैल्यू, v की वैल्यू। क्यों v की वैल्यू दी हुई है, क्योंकि ये क्या बता रहे हैं, convex lens forms a real and inverted image. ये कॉन्वेक्स लेंस क्या बना रहा है, ये कॉन्वेक्स लेंस जो है वो एक इमेज क्रिएट कर रहा है, कितने डिस्टेंस पर, 50 सेंटीमीटर पर। ठीक है, 50 सेंटीमीटर पर कर रहा है। चलिए समझ गए हम। अब दूसरी बात ये कि इस 50 सेंटीमीटर को आप पॉजिटिव लेंगे या फिर नेगेटिव लेंगे, तो कैसी इमेज हो रही है, रियल इमेज है और कैसी है? इन्वर्टेड इमेज है। तो ये कहाँ पर मिलेगी आपको बताइए? आपको ये हमेशा कॉन्वेक्स की बात करेंगे तो आपको कौन से साइड पे मिलेगी ये? राइट साइड पर ही मिलेगी। तो आप इसको क्या लेंगे? पॉजिटिव ही लेंगे, क्योंकि इमेज कहाँ क्रिएट हो गया आपके इस साइड पर, है ना। और दूसरी चीज इसको कैसे समझे हम? इसको ऐसे समझे कि यहाँ पर मैग्निफिकेशन जो है वो है वन। कैसे वन है? वन है क्योंकि ऑब्जेक्ट का साइज किसके बराबर है? इमेज के साइज के बराबर। याद रखिए, है ना, बहुत टफ नहीं है, आराम से देखिए। यहाँ पर इमेज का साइज और ऑब्जेक्ट का साइज बराबर है, मतलब है मैग्निफिकेशन वन, और इसको हम नेगेटिव ले रहे हैं। नेगेटिव लेने का कारण क्या है? नेगेटिव लेने का कारण यह है कि रियल इमेज क्रिएट हो रही है, ठीक है। और अगर मैं फिर से बता दूं कि कॉन्वेक्स लेंस की अगर बात करें तो कहां पर आपको रियल इमेज मिलेगी, इसकी किस साइड पर रियल इमेज मिलेगी? तो आपको राइट साइड पर रियल इमेज मिलेगी, ठीक है। और राइट साइड है अगर इमेज तो आप राइट साइड के लिए इमेज को क्या लोगे? पॉजिटिव लोगे। क्या लोगे राइट साइड के लिए? अपन पॉजिटिव लेते हैं कार्टेशियन रूल के अकॉर्डिंग। कार्टेशियन रूल हमारा यही कहता है, ठीक है। तो आपका ऑब्वियस सी बात है, अगर कॉन्वेक्स लेंस है और कॉन्वेक्स लेंस के केस में अब इमेज बन रही है तो वो इसी साइड बनेगी। तो वी को इसलिए आप क्या लोगे? वी को हम इसलिए 50 पॉजिटिव लेंगे, ठीक है। क्यों पॉजिटिव ले रहे हैं? क्योंकि इमेज किस साइड बन रही है? रियल इमेज बन रही है, इन्वर्टेड बन रही है, तो वो किस साइड बन रही है? वो इमेज जो है वो आपके राइट साइड पर क्रिएट हो रही है। क्लियर है? चलिए अब इतनी चीज समझ में आ गई, अब आगे बढ़ते हैं। अब हमें इसमें क्या फाइंड आउट करना है? हमें पहले तो देखिए पावर निकालनी है। अब पावर क्या होती है? पावर इक्वल्स टू होती है P equals to one upon F, ठीक है। और दूसरी चीज क्या निकालनी है आपको? Where is the needle placed, मतलब कि यू की वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है, ठीक है। अब देखिए, अब बारी आती है कि हम इसे कैसे निकालें। हमारे पास लेंस फॉर्मूला है one upon F equals to one by V minus one by U, लेकिन मुझे यहाँ पर यू नहीं पता, मुझे यहाँ पर एफ नहीं पता, ठीक है, ना एफ पता है ना यू पता है, तो भाई कैसे चलेगी गाड़ी। तो अब देखिए कि we know that m equals to क्या होता है, H naught upon H I, मतलब कि ऑब्जेक्ट की हाइट डिवाइडेड बाय किसकी हाइट, इमेज की height. Also m equals to क्या होता है, we by you, ठीक है, we by you होता है। अब यहाँ पे एम आपका नेगेटिव है, ठीक है, वी हो गया और ये यू हो गया, ठीक। अब वी क्या है आपका 50 सेंटीमीटर है ना, तो ये हो गया आपका 50, यू की वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारी, माइनस फिफ्टी सेंटीमीटर, मतलब कि यू किस साइड पर होगा, यू जो है ये आपके लेफ्ट साइड पर होगा और कितनी दूरी पर होगा, 50 सेंटीमीटर की डिस्टेंस पर होगा। माइनस हमारा साइन ऑटोमेटिकली आ ही गया है क्योंकि हमने मैग्निफिकेशन को नेगेटिव लिया, क्योंकि रियल इमेज ये बना रहा था, तो हमारे पास यू की वैल्यू आ गई।
अब देखिए कि आपको एफ की वैल्यू निकालनी है, तो आप कैसे निकाल सकते हैं एफ की वैल्यू? इस फॉर्मूले का यूज करके हम एफ को फाइंड आउट कर लेंगे। ठीक, एफ की वैल्यू क्या हो जाएगी, one upon F equals to one upon minus fifty, ठीक है, क्योंकि अब, आ, फिफ्टी है, sorry one upon fifty minus one upon minus fifty, तो माइनस माइनस ये हो जाएगा प्लस, तो हो जाएगा टू अपॉन फिफ्टी। ठीक है, तो कि-, क्या वैल्यू आ जाएगी इसकी, तो वन अपॉन एफ ये हो गया। ठीक है, हम इसको क्या लिख सकते हैं, F equals to fifty by two, तो ये क्या हो जाएगा ट्वेंटी फाइव। तो फोकल लेंथ कितनी आ गई आपकी, ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर आ गई यहाँ से। क्लियर है? तो हमारे पास क्या आ गया, अब ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर वैल्यू आ चुकी है, यहाँ से यू की वैल्यू हमें मिल गई है। अब हमें पी की वैल्यू निकालनी है, तो काफ़ी आसान है। ये देखिए, इतना हमें क्वेश्चन समझ में आ गया। अब आगे चलेंगे तो देखिए इमेज की डिस्टेंस दी हुई थी, हाइट दी हुई है, हाइट ऑफ द ऑब्जेक्ट। यहाँ से हमने मैग्निफिकेशन फॉर्मूले की हेल्प से क्या फाइंड आउट कर लिया, मैग्निफिकेशन की फॉर्मूले से हमने यू की वैल्यू फाइंड आउट कर ली थी। ठीक है, आगे बढ़े तो हमने क्या किया, वन अपॉन एफ के यूज से फोकल लेंथ निकाली जो कि ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर थी। अब हमें पावर ऑफ लेंस निकालनी है। ठीक है, तो अब देखिए कि सबसे पहले तो सॉरी आ, सबसे पहले कि यहाँ पे पावर ऑफ लेंस का फॉर्मूला क्या होता है, P equals to one upon F. देखिए मैं डायरेक्टली आपको वो भी दिखा सकती हूँ, लेकिन जब आप पहले चीज़ों को सॉल्व करना सीख लेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा, है ना। तो P इक्वल्स टू क्या होता है, वन अपॉन एफ। तो वन अपॉन एफ की वैल्यू कितनी है, ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। अब मैंने देखा था कि भाई पावर की जो वैल्यू है अपन उसको डायप्टर में लेते हैं। ठीक, P इक्वल्स टू क्या होता है, वन अपॉन एफ। ये हम डायप्टर में इसकी यूनिट लेते हैं तो कैसे लेते हैं, वन अपॉन एफ मतलब एफ की यूनिट किसमें होती है, मीटर में। तो ये क्या हो जाएगी, one dioptre equals to one metre की पावर माइनस वन। ठीक है, ये इसकी यूनिट होती है। अब यहाँ से हमने इसको सॉल्व कर लें तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा वन अपॉन ट्वेंटी फाइव, ठीक है, इंटू हंड्रेड और ये मीटर। इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, फोर। तो कितना आ गया ये, फोर मीटर की पावर माइनस वन। ठीक, अब ये फोर मीटर की पावर माइनस वन का क्या मतलब हो जाएगा, ये किसके बराबर हो जाएगा, तो ये हो जाएगा P equals to four D के बराबर। तो पावर कितनी आ जाएगी आपकी, फोर डायप्टर आ जाएगी। क्लियर हो गया आपको सभी को? तो भाई यहाँ से तो हमने पावर निकाल ली। तो देखिए यहाँ पर इसका सॉल्यूशन भी लिखा हुआ है। आई होप आपने ये भी नोट डाउन कर लिया होगा। और अगर आप प्रॉपर वे में देखना चाहते हैं तो इस तरह से देख लीजिए। पावर ऑफ लेंस क्या है, तो we know that P equals to one upon F. F की जगह पर हमने ट्वेंटी फाइव रख दिया है। अब इसको मीटर सेंटीमीटर में था, हम इसे मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो ten to the power minus two हो गया। क्लियर है? देन उसके बाद the power of lens is measured in dioptre, so D equals to क्या हो गया, ये माइनस डायप्टर डी और डी इक्वल्स टू क्या होता है? वन अपॉन मीटर की पावर माइनस वन तो यहाँ पर हम इसको चेंज करके लिख देंगे अभी जैसा हमने सॉल्यूशन देखा था। ठीक है, तो therefore the object distance from the lens is 50 centimetre and the power of the lens is 4D। ठीक, यहाँ पर हमारा क्वेश्चन होता है कंप्लीट। अब भाई आपके लिए एक ज़रूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको ये बता दूं कि लेंस फॉर्मूला और मिरर फॉर्मूला, इसका हमने बहुत बढ़िया तरीके से प्रैक्टिस वीडियोस बनाए हुए हैं जिसमें हमने नंबर ऑफ क्वेश्चंस किए हैं लेंस फॉर्मूला से रिलेटेड और मिरर फॉर्मूला से रिलेटेड। वो वीडियो अगर आपको देखना है तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में आपको एक कमेंट पिन करते हुए मिल जाएगा जिसमें दोनों की लिंक मिल जाएगी, तो वो ज़रूर देखिएगा। उससे ना सारे तरीके के लेंस के और मिरर फॉर्मूला के क्वेश्चन आप इजीली सॉल्व कर लेंगे। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन है कि find the power of concave lens of focal length two metre. अब देखिए क्वेश्चन को पढ़ने से पहले बहुत ध्यान से देख लीजिएगा कि कॉनकेव लेंस पूछा हुआ है या फिर कॉन्वेक्स लेंस पूछा हुआ है। ऐसा क्यों? इसीलिए क्योंकि फोकल लेंथ का कॉन्सेप्ट जो है ना है तो सेम दोनों में, लेकिन साइन का यहाँ पर थोड़ा सा लोचा हो जाता है। क्या होता है कि अगर राइट साइड में आपकी कोई भी चीज होगी तो आप उसे नेगेटिव लोगे, ठीक है, या सॉरी पॉजिटिव लोगे, और लेफ्ट साइड की सारी चीजों को क्या लेना है, कार्टेशियन रूल के अकॉर्डिंग नेगेटिव लेना है। और कॉन्वेक्स लेंस की फोकल लेंथ तो हमें राइट साइड पे मिलती है, लेकिन कॉनकेव लेंस की जो फोकल लेंथ है कॉनकेव लेंस की, वो आपको किस साइड मिलती है? तो कॉनकेव लेंस की बात करें तो क्योंकि भाई कॉनकेव लेंस कैसा लेंस है, एक ऐसा लेंस है जो कि डाइवर्जेंट लेंस है, जो डाइवर्ट कर देता है। और अगर हमें इसमें इमेज फॉर्मेशन देखना है कहाँ हो रहा है, तो अगर ये फोकस है तो हम इसे वर्चुअली यहाँ पर मीट करवाते हैं और ये फोकल लेंथ फिर कहलाती है, ठीक है, इस फोकस के केस में। क्लियर है? तो अगर ये आपकी फोकस, ये आपका फोकस है तो ये किस साइड है, तो ये हमारे लेफ्ट साइड पर है। तो लेफ्ट साइड का मतलब क्या है कि आपको इसको क्या लेनी है, फोकल लेंथ को, इसकी इसकी जो फोकल लेंथ है वो आपको नेगेटिव लेनी है। कैसी लेना है, नेगेटिव, ठीक है। तो यहाँ पे बस आपको याद रखना है कि फोकल लेंथ अगर दी हुई है कॉनकेव लेंस की, फोकल लेंथ, ठीक है, अगर क्या लिखी हुई है, टू मीटर लिखी हुई है, तो आप उसे क्या लोगे, नेगेटिव लोगे, ठीक है। क्यों लोगे? क्योंकि according to Cartesian rule, Cartesian rule के अकॉर्डिंग लेफ्ट साइड में अपीयर होने वाली सारी चीजों को हमें नेगेटिव लेना है, तो हम इसे भी नेगेटिव लेंगे। तो वैल्यू क्या हो जाएगी इसकी, इसकी वैल्यू हो जाएगी माइनस टू मीटर, ठीक है। अब हम आते हैं कि क्या निकालना है हमें, तो हमें निकालना है यहाँ पे पावर। तो पावर क्या होती है, P equals to one by F, ठीक है, ये हमें पता है। अब यहाँ पे वन डायप्टर इक्वल्स टू होता है वन मीटर की पावर माइनस वन, ठीक। तो ये क्या हो जाएगा आपका, P इक्वल्स टू F की वैल्यू दी हुई है वन अपॉन टू और ये हो जाएगा मीटर। तो आप इसे क्या लिख सकते हो, वन अपॉन टू मीटर की पावर माइनस वन, या फिर आप इसे लिख सकते हो वन अपॉन टू डायप्टर, या आप इसे क्या लिख सकते हो जीरो पॉइंट फाइव डायप्टर। तो पावर इक्वल्स टू क्या हो जाएगी, तो पावर हमें जो मिलेगी वो होगी जीरो पॉइंट फाइव डायप्टर।
क्लियर हो गया। तो यहाँ इस तरह से हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया। आप बढ़िया से इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये तो हमने न्यूमेरिकल फॉर्म कर लिया। अगर आप इसे थ्योरेटिकल फॉर्म में थोड़ा और एक्सप्लेन करना चाहते हैं कि अगर क्वेश्चन में आपसे पूछ लिया जाए कि what do you mean by concave lens and why we take negative focal length for concave lens, तो इसका रीजन आप किस तरह से देंगे। तो एक आई होप आपने इसको इसका देख लिया हो, क्वेश्चन ले लिया हो, इसका स्क्रीनशॉट। अब हम आगे बढ़ेंगे, इसका आप इस तरह से आंसर दे सकते हैं कि this type of lens diverge a straight beam of light from the source to an upright and virtual image called the concave lens. ये किस तरीके का लेंस है जो कि अपराइट मतलब सीधी इमेज बनाता है, वर्चुअल इमेज बनाता है, लेकिन कहाँ पर आपको इमेज मिलती है, तो ये इमेज जो है वो वर्चुअल है, लेकिन इसकी जो फोकल लेंथ है वो नेगेटिव होती है। क्यों? तो this type of lens can form the both type of the image, real and virtual image. According to the sign convention the focal length of concave lens is always negative, क्योंकि साइन कन्वेंशन हम यहाँ पर फॉलो करते हैं और उस कन्वेंशन के अकॉर्डिंग इसकी जो फोकल लेंथ है, क्योंकि वो लेफ्ट साइड में अपीयर होती है, इसलिए हमें उसे नेगेटिव लेना पड़ता है। सो, यहाँ पे जैसे हमने पावर को कैलकुलेट किया, यहाँ पर इसका फॉर्मूला दिया हुआ है, यहाँ पर प्रिंटेड फॉर्म में है, क्योंकि भाई पीए को भी प्रिंटेड फॉर्म में सारी चीज़ें पसंद होती है, इसलिए वो खुश हो गया। चलिए तो भाई यहाँ खत्म करते हैं हम NCERT solution of this your chapter number one, that is light reflection and refraction. I hope आपको ये पूरे NCERT सॉल्यूशन समझ में आए हो। इसी का वन शॉट वीडियो देखने के लिए आप हमारे Step Up Academy को पहले तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है उस पर जाकर के आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे। पिन कमेंट में आपको Mirror Formula और Lens Formula, ये जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका हमने एक सेपरेट सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है, वो वहां से आप देख सकते हैं। सारी इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारी website that is stepupacademy dot I N D dot in पर भी विजिट कर सकते हैं, क्योंकि Step Up Academy एक ऐसा चैनल है जहां पर आपको सारी क्लासेस के ऑनलाइन वीडियो लेक्चर्स तो मिलते ही हैं, साथ ही साथ बेस्ट फैकल्टी आपको पढ़ाती है नीट, क्लैट, जेई, सीयूईटी और इसकी प्रिपरेशन के लिए बहुत सारे टाइप टाइप के कोर्स आपको कोर्सेज मिल जाएंगे। तो भाई हम मिलेंगे अब हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पी और मेरी तरफ से थैंक यू सो मच।